इसलाम दर्म का इदुल अजहा खास त्योहार माना जाता है और इसे पूरी दुनिया में मनाया जाता है इसे बकरीद के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस दिन दर्मेग मर्यादाओं के अनसार बकरे की कुरबानी दी जाती है इस साल बकरीद 22 अगस्त को मनाई जाएगी वर्ष भर में इसलाम दर्म में दो ऐसे त्योहार आते हैं जो सभी में हर शो लास भर देते है इसलाम धर्म में एक बकरे की कुर्बानी देकर मनाया जाने वाला यह त्योहार हमेशा लोगों की चर्चा का विश्यक बन जाता है जिन लोगों को इस धर्म तथा इससे जुड़े बकरीद के त्योहार का पूर्ण ग्यान नहीं है वे नहीं जानते की क्यों बकरे की कुर्बानी देने का महत्व है वैसे केवल बकरे की ही नहीं कुछ लोग उट की कुर्बानी भी देते हैं दरसल इसके पीछे एक कहानी एवन उससे जुड़ी मायत अच्छे पी है बकरीद मनाने के पीछे एक कहानी प्रचलत है कहा दाता है कि इब्राहिम अलाय ये सलाम नामक एक व्यक्ति थे, उनकी कोई संतान नहीं थी, काफी मन्हतों से इब्राहिम अलाय ये सलाम को एक त्रत्र की प्राप्ती हुई, जिसका नाम उन्होंने इसमाइल रखा, एक दिन इब्राहिम को सपने में अल्लाह ने उससे सबसे प्रियरचीच की कुर्बानी देने के लिए कहा अलहा के हुत्म को नमानना उनके लिए मुम्किन नहीं था इसलिए वे बेटे की कुर्बानी देने के लिए तयार हो गए लेकिन जैसे ही वो अपने बेटे की बले देने लगे उसी वक्त किसी फरिष्टे ने छूरी के नीचे से इसमाइल को हटा कर एक मेमने को रख दिया कुर्बानी के बाद जब उन्होंने आखों से पटी हटाई तो देखा इसमाइल सामने खेल रहा है और नीचे मेमने का सिर कटा हुआ है तब से इस पर्व पर जानवर की कुर्बानी का सिलसिला शुरू हो गया